तो कैसी लग रही है रोज वाली चाय? पान वाली।
बहुत अच्छी।
देवभूमि Himachal Pradesh से आप सभी को नमस्कार। इस बार का जो ये व्लॉग है वो है Himachal Pradesh में manali का। इस वीडियो में आप देखेंगे manali और उसके आसपास की मन को मोहने वाली कुछ जगह, लेकिन हमारे साथ। तो सबसे पहले मैं जल्दी से दिखा देती हूँ हमारा रूम और जो हमारा होटल था उसका नाम था सन पार्क। वहाँ से व्यू बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे थे। हमारा रूम वाकई में बहुत सुंदर था और बच्चों को भी काफ़ी पसंद आया। बच्चे साथ होने की वजह से हमने रूम के साथ इंक्लूड किया था ब्रेकफास्ट और डिनर भी। कुछ इस तरीके से लगता था बफे। हम गए थे वोल्वो बस से। हम सबसे पहले गए हिडिम्बा मंदिर, जो manali के माल रोड से ढाई किलोमीटर दूर है, और हम वहाँ गए ट्रैकिंग करते हुए। इस तरह हिडिम्बा मंदिर पहुँचने में हमें काफ़ी इंजॉयबल लगा। लीजिए पहुँच गए हम मंदिर। मंदिर के एंट्री गेट पर इस तरह से कुछ केसर बेचने वाले, डाक पर फ़ोटो खिंचवाने वाले आपको मिलेंगे और यहाँ पर आप हिमाचली ड्रेस पहनकर भी फ़ोटो खिंचा सकते हैं। आपको देना होगा ड्रेस का रेंट। आप लोगों को मैं मंदिर के दर्शन बाहर से ही करा पाऊँगी, क्योंकि आप जानते ही होंगे कि मंदिर में कैमरा अलाउड नहीं होता। मंदिर दर्शन के बाद अब हम आ गए हैं नीचे माल रोड पर, जहां हमारी नज़र पड़ी चिलम चाय बार पर, और यहां पर काफ़ी फ्लेवर में चाय अवेलेबल थी, और वो भी तीन साइज़ में, स्मॉल, मीडियम और जंबो। फ्लेवर थे जैसे चॉकलेट, रोज़, पान, मैंगो एक्सेट्रा। इस शॉप को खुले हुए सिर्फ छः महीने हुए हैं। हमने भी काफ़ी सारी यहाँ की चाय ट्राई की और हमें काफ़ी पसंद आई। ट्रिशा बताओ कैसी लग रही है रोज़ वाली चाय? आपको कैसी लगी पान वाली?
बहुत अच्छी।
manali माल रोड पे आपको जगह जगह दिखाई देंगे momos और यहाँ का ट्रेडिशनल फूड वो है siddu, जिसकी कीमत थी सौ रुपये पर पीस, जो खाने में बहुत टेस्टी था। हमने ट्राई किया था ये। माल रोड में ही थोड़ी सी सब्जी मंडी भी लगती है। हमने वहाँ पर डोलमा आंटी शॉप से ट्राई किया thupka, जो कि काफ़ी यमी था।
और ट्राई किए momos. यहाँ का माल रोड काफ़ी बड़ा नहीं है, छोटा ही है, लेकिन चलिए देखते हैं कैसा है यहाँ का माल रोड। हमने वहाँ देखा Van vihar, जो कि माल रोड से एक या दो मिनट की दूरी पर है। Van vihar में जाने के लिए आपको लेनी होगी टिकट। Van vihar में आपको मिलेगा बच्चों के लिए ढेर सारे झूले, वो भी मैनुअल। और यहाँ पर और यहाँ पर भी आप खरगोश लेकर अपने हाथों में फ़ोटो खिंचा सकते हैं और उसके लिए चार्ज किए जाते हैं दस रुपये। बात करें कि Van vihar में और क्या चीज़ दिखेगी जो कि कुछ खास होगी, वो है इस तरीके के ऊंचे ऊंचे पेड़ और यहाँ पर बोटिंग भी कर सकते हैं, वो भी काफ़ी कम रेट में। हम चारों की जो राइड है वो पड़ी थी मात्र सौ रुपये की। और आपको यहाँ दिख सकते हैं ढेर सारे जानवर, जैसे ये डियर, भालू, चीता आदि। लेकिन सुना है कि ये ज़्यादातर रात को निकलते हैं। यहाँ पर और देख सकते हैं बुद्धिस्ट टेंपल। नेक्स्ट हम गए Manikaran. Manikaran, जहाँ एक तरफ आपको दिखाई दे रहा है ये धुआं, जहाँ गर्म पानी है और दूसरी तरफ ये ठंडा पानी। Manikaran में दर्शनीय स्थल है Manikaran Gurudwara, राम मंदिर और शिव मंदिर। वहाँ जाने के लिए हमने की थी कैब manali से। Manikaran में सबसे पहले देखा हमने गुरुद्वारा। सबसे पहले हमें दिखाई दिया ये नहाने का स्थान, जो लेडीज़ के लिए अलग होता है और जेंट्स के लिए अलग। लेकिन यहाँ मिलता है नहाने के लिए गर्म पानी। यहाँ से ऊपर जाकर आपको मिलेगा गुरुद्वारा और वहाँ हमने किए दर्शन। और ये है लंगर का स्थान, जो कि है कुछ खास। यहाँ का जो लंगर है वो गर्म पानी में ही बना है। गुरुद्वारे के पास था शिव मंदिर और ये है मंदिर का मुख्य स्थान जहाँ पर होती है मेन पूजा।
अगर आपको Manikaran का इतिहास जानना है तो आप ये स्क्रीनशॉट लेके ये रीड आउट कर सकते हैं। Manikaran में आपको जगह-जगह इस तरह का धुआं निकलता हुआ दिखाई देगा और जहां धुआं निकलता दिखाई देगा वहां आपको दिखेगा पानी भी। देखिए कितना खौलता हुआ पानी है। और मैं आपको जो बता रही थी लंगर के बारे में गुरुद्वारे के, वो इस तरीके से बनता है जैसा कि यहाँ पर भी बन रहा था। यहाँ से जल लोग अपने घर में भी ले जाते हैं। मंदिर से बाहर निकलते ही दिखाई देगी आपको इस तरह की मार्केट। यहाँ आपको मिलेगा प्रसाद, गर्म शॉल, स्वेटर और भी बहुत कुछ। फिर हमें दिखाई दिया माता का ये मंदिर। Manikaran वाकई में बहुत सुंदर है, बट नदी के पास हमें दिखाई दिया ये ढेर सारा कूड़ा, जो कि मुझे लगता है कि नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरीके के कूड़े से हमारी जो नदियां हैं वो कितनी अपवित्र हो जाती हैं। Manikaran वापस जाते हुए या आते हुए रास्ते में पड़ता है Kasol. यहाँ देखने के लिए है नेचर पार्क। और अंदर जाने के लिए सबसे पहला रूल कि मास्क लगाना ज़रूरी है और दूसरा कि आपको यहाँ पर टिकट लेनी होगी। बड़ों के लिए, एडल्ट के लिए बीस रुपए की और बच्चों के लिए दस रुपए की। यहाँ पर है प्राकृतिक नज़ारे, पेड़ पौधे, फूल, वादियाँ और सबसे ज़्यादा मन को खुश करने वाली यहाँ पर नीचे दिखाई देगी आपको बहती हुई नदी, जहाँ पर आपको बैठने के बाद समय का पता ही नहीं चलेगा। इस पार्क के आसपास काफ़ी सारे रेस्टोरेंट भी है और काफ़ी सारे होटल्स या होम स्टे भी हैं। अगर आप इन प्राकृतिक नज़ारों का मज़ा लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर स्टे कर सकते हैं। नेक्स्ट हम गए Rohtang pass. Rohtang pass जाते हुए आपको काफ़ी सुंदर सुंदर नज़ारे दिखाई देंगे। पहाड़ जो कि ढके होंगे बर्फ़ से और उस पर पड़ती हुई धूप वो तो अलग ही आकर्षण देगी। यहाँ इतनी ज़्यादा बर्फ़ होती है कि यहाँ पर आपको किराए के कपड़े और बूट्स भी मिल जाएंगे। अभी का जो रेंट था वो था ढाई सौ रुपये। देखिए पहुँचने के बाद बच्चे लग गए अपने काम पर, यानी कि वो खेलने लग गए बर्फ़ से। उन्होंने बनाया यहाँ पर बहुत ही सुंदर स्नोमैन। कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये स्नोमैन कैसा लग रहा है। और इनका जो ये स्नोमैन है ये काफ़ी पॉपुलर हो गया था, लोग इसकी पिक्स ले रहे थे। इस तरह से हमने काफ़ी मस्ती की, एक दूसरे के ऊपर काफ़ी बर्फ़ फेंकी। यहाँ पर काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ भी है, जैसे कि बाइक राइड और जैसे हम कर रहे हैं ये एक्टिविटी, ये है ट्यूब राइड।
चलिए आप भी लीजिए Rohtang pass का नज़ारा। यहाँ पर आके बच्चे काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं और वो अपने आप ही कोई ना कोई एक्टिविटी भी बना रहे हैं, जैसे कि ये ट्रिशा और हनी कर रहे हैं रोलिंग डाउन। यहाँ पर सिर्फ देखने वाली जगह नहीं बल्कि पीने वाली भी जगह है, नेहरू कुंड। यहाँ मिलता है साफ स्वच्छ पीने का पानी। लोग यहाँ पर रुककर बॉटल्स में पानी ले जाते हैं। हमने भी दो तीन बॉटल्स में यहाँ से पानी भरा था। इस जगह से मिलता है पानी। यहाँ का पानी हमने तीन दिन बाद भी पिया तो उसका टेस्ट बिल्कुल सेम था जो पहले दिन था। पहाड़ों पे आपको इस तरह की गेंदे की फूल की काफ़ी सारी क्यारियाँ दिखाई देंगी। solangvalley, जिन लोगों को काफ़ी एक्टिविटीज़ पसंद होती है जैसे कि paragliding, ropeway and sky, bike ride, उन लोगों के लिए जगह है ये solangvalley, जहाँ पर होती है ढेर सारी एक्टिविटीज़। पर इस तरह की एक्टिविटीज़ काफ़ी रिस्की भी होती है। हमारा लास्ट डेस्टिनेशन था ataltunnel. पहाड़ों को बीच से काट कर बनाई गई है ये ataltunnel. यहाँ के स्थानीय निवासी बताते हैं यह टनल बनने से पहले वे लोग लेह स्पीति से कट जाते थे छः महीने के लिए, क्योंकि Rohtang जहाँ पर कि काफ़ी बर्फ़ पड़ती है वो बंद हो जाता है तो ये आगे नहीं जा पाते थे। लेकिन जब से ये टनल बनी है दूरियाँ कम सी हो गई हैं। इस टनल का जो डिस्टेंस है वो है नाइन किलोमीटर का और यहाँ पर जो गाड़ी की स्पीड है वो है फोर्टी टू सिक्सटी। हाँ, और एक बात, आप यहाँ पर गाड़ी बीच में रोक नहीं सकते और पैदल बिल्कुल नहीं चल सकते। अब हम दूसरी तरफ निकल रहे हैं टनल से। यहाँ का नज़ारा तो वाकई में बहुत ही सुंदर था। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि 360 डिग्री पर यहाँ का व्यू कैसा दिखाई देगा। चलिए चेक कीजिए।
और साथ में बह रही थी ये नदी, जिसका पानी बिल्कुल कांच सा था और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ठंड थी। अगर आप लोग यहाँ पर जाएं तो प्लीज़ अच्छे से वुलन कपड़े पहन कर जाएं। यहाँ से हम आगे बढ़े सीसू लेक की तरफ, जो कि सीसू विलेज में पड़ती है। रास्ते में जो नज़ारे पड़ रहे थे, वाकई में वो दिल को बहुत खुश कर रहे थे। आपको यहाँ पर शांति और सुकून मिलेगा। लीजिए, अब हम आ गए हैं सीसू लेक और ये जो आपको दिखाई दे रहा है विलेज, ये है सीसू विलेज। यहाँ पे दिखाई देंगे सुंदर सुंदर पहाड़, कांच से पानी वाली झील जिसका नाम है सीसू। इस विलेज में काफ़ी सारे होटल्स भी बने हुए हैं और होम स्टे भी। लेक के पास आपको खाने पीने के लिए काफ़ी सारे स्टॉल्स दिखाई देंगे। हमने भी यहाँ पर लंच किया। चलिए मैं शेयर करती हूँ कि हमने सीसू लेक के पास क्या-क्या खाया। हमने खाया आलू पराठा, राजमा चावल, मैगी और कढ़ी चावल, और ये सब थे रीज़नेबल। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ली हमने चाय, अदरक वाली। हमने यहाँ पर एक्टिविटी भी करी। इस तरीके से हमने अपने टूर को एंजॉय किया। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। जाने से पहले कुछ एंटरटेनमेंट हो जाए।
सब मुझसे गुस्सा करते हैं, मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ।
बेटा, लेकिन मम्मी ने तो घर पे जलेबी बनाई है।
जलेबी जलेबी ले जलेबी ले जलेबी।